बच्चों खाओ कच्ची गाजर, नींबू खीरा और टमाटर। लाल लाल तुम बन जाओगे, सुंदर बच्चे कहलाओगे। सुप्रभात प्यारे बच्चों, हमने पिछली बार पाठ पढ़ा गुणकारी सब्ज़ियाँ। तो आइए करते हैं कुछ अभ्यास। सबसे पहले कुछ मौखिक प्रश्न। नेहा को क्या पसंद नहीं था? आपने पाठ पढ़ा है ना? अब आप बताइए नेहा को क्या पसंद नहीं था? नेहा को लौकी पसंद नहीं थी। लौकी मतलब घिया। अगला प्रश्न है, हम खाना नहीं खाएँगे तो क्या होगा? अगर हम खाना नहीं खाएँगे तो हम कमज़ोर हो जाएँगे, हमारे अंदर ताकत नहीं रहेगी, इसलिए खाना खाना बहुत ज़रूरी है। अब ये कुछ लिखित प्रश्न। सब्ज़ियाँ हमें किससे दूर रखती हैं? सब्ज़ियाँ हमें बीमारियों से दूर रखती हैं। ये उत्तर बेटा आप अपनी पुस्तक में लिखेंगे। सब्ज़ियाँ हमें बीमारियों से दूर रखती हैं। अगला प्रश्न है, घर में बना भोजन कैसा होता है? घर में बना भोजन साफ़ और ताकतवर होता है। सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। पहला है, हमें सभी डैश खानी चाहिए। हमें सभी क्या खानी चाहिए? रोटियाँ या सब्ज़ियाँ? हमें सभी रोटियाँ खानी चाहिए? नहीं ना? <laughs> हमें सभी सब्ज़ियाँ खानी चाहिए। हमें सभी सब्ज़ियाँ खानी चाहिए। खाना खाने से हमें डैश मिलती है, ताकत या बीमारी? साफ़ खाना खाने से तो बीमारी नहीं लगेगी, है ना? अच्छा खाना खाने से क्या मिलेगी? ताकत। खाना खाने से हमें ताकत मिलती है। घर में बना भोजन डैश होता है, गंदा या साफ़? साफ़ होता है। सब्ज़ियाँ हमें डैश खानी चाहिए, रोज या कभी-कभी? रोज। हमें हर रोज सब्ज़ी खानी चाहिए। अब है बेटा कुछ पहेली, शब्द पहेली, जिसे आप इंग्लिश में क्रॉसवर्ड बोलते हैं। आप इसके अंदर ढूंढेंगे आठ सब्जियों के नाम और फिर उनको लिखेंगे नीचे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली सब्ज़ी का नाम मटर। अगली सब्ज़ी पालक।
टमाटर, शलगम, आलू, गाजर, तोरई। आप तोरी बोलते हैं, है ना? तोरई, फूल गोभी। तो ये आठ सब्ज़ियाँ थी बेटा इसके अंदर, जिनके नाम आप इनमें ढूंढेंगे, पहेली में ढूंढेंगे शब्द पहेली में, और उसके बाद उनको नीचे लिखेंगे। सही शब्दों के आगे टिक लगाइए। अब देखिए यहाँ पर अलग अलग शब्द दिए गए हैं और उनकी अलग अलग स्पेलिंग्स दी गई हैं। उनको लिखने का ढंग बिल्कुल अलग है, तो आप इसको किस तरह से लिखेंगे? पहला शब्द है स्वाद। स्वाद ठीक है या सवाद ठीक है? स्वाद, आधा स, स्वाद। अगला शब्द क्या। क्या, यहाँ पर भी आधा क, पूरा क नहीं, आधा क। अगला शब्द देखिए अब, कौन सी सब्ज़ी ठीक है? सब्ज़ी, आधा ब, क्योंकि बहुत हल्की आवाज़ आ रही है। ठीक है। अगला शब्द सिर्फ़। सिर्फ़, इसमें भी र की बहुत हल्की आवाज़ है, इसलिए जहाँ पर रेफ लगा है, सिर्फ़, सिर्फ़ नहीं है, सिर्फ़। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। आप लिखेंगे ये सभी उत्तर अपनी पुस्तक में और फिर इनका अभ्यास करेंगे। हम मिलेंगे अपनी अगली कक्षा में कुछ और अभ्यास के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।